दोस्तो वेल्गम करता हूँ आपका एजोक्टिव बड़ में हिंडिया में दोस्तो आज की फुल इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको रुजला पेरट दोस्तो आप देख सकते हो आपको रुजला पेरट के लिए बॉक्स 18 इंची का लगाना है और दस बाई दस की चोड़ाई रखनी है और दोस्तो नेक्स्ट लगाने के बाद आपको नौट टेक्स पॉर्डर एक आता है उसमें यानि डालना है कीड़े वगवड़े ना हो जाएं और यह बुरादा आपको दित्रा है सामने यह बुरादा डालना है दोस्तो आज आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल लेवारी है रोज़ाल करेव में दोस्तो में ऒरीन के बारे में कैसे आब देख सकते हो में किस तरा का उता है यह दिडnamぁ आपको यह सामने भी देख रहे होंगा आप देख सकते हो तो दोस्तों आज आपको फुल जानकारी मिल रही है कैसे कैसे आपको जानना है वीडियो को एंड तक देखिएगा वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है मेल फीमेल की कैसे पहचान की जाती है आज आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिलेगी इस चैनल पर कोई दोस्त इतनी बारी किसे इंफॉर्मेशन नहीं देगा आपको क्या खिलाना है मटर हरी मटर खिलानी आपको अच्छा चुक है आपका से बड़े आराम से खाता है दोस्तों अच्छा शोक है से खाना बहुत अच्छी बात है ज़ेगी नहीं आती है शेव से दोस्तों मिक्स सीड इस्तमाल किजिए उसमें संफ्लावर बहुत ही कम मात्रा में दीजिए और जितना बड़ा केश दिया जाए आप उतना बड़ा केश दीजिए और दोस्तों रोजला परेट को घास पत्ते बहुत अची खाने का शौक है बह और अनंद को भी कि दोस्तो बिरिड़ एक बहुती खुभसुरत परह deviation का नहीं है और इसे को फ़ठक that is मुझे तो łbymता नहीं और यह अब जरुद बताईए दोस्तो यह रोजिणा का लोटिनों का मेल है दोस्तो आप आप देख सकते हो कितना डार्क लोटी लो रोजिला ये मेल है फीमेल थोड़े हलके कलर की होती है आप पहचान सकते हो एक भाई ने मुझे कमेंड में पूछा था कि मेल फीमेल की पहचान बता हो तो दोस्तो मैंने आपको मेल फीमेल की पहचान भी बता ही है मेल किस तरह से द जित्षे हैं तरफ मेल की यानि जो साइज वह थोड़ा अलग हो ते मेले और जो बाजब दीवार की तरफ नहीं होता कि दो जाता है पाजी सकते हो ज्याहिए मेरे सांड़ते हो जो मेरे सामने वीडियों में लेफलंग are भी ओती ऐसी बात नहीं है और दोस्तो बहुत शौक से यह कौन्ज यानी भुट्टा यह भुत्ता बड़े प्यार से बड़े शौक से खाते हैं बड़े आनंद से खाते हैं दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक सस्टाइब करना ना भूले और अपने एक बड़ा है तो यह पहले भी ब्रीड कर सकते हैं और दोस्तो आप जिसमें पीस कर दो या किसी चीज में कर दो का जरुआ आपका विश्ण पड़्वी अधियों से उस्वाली चीज्वी इसम्णा मिश्च वगेरा सेव चंत्र यह हर चीज खाता है अगर अच्छी तरह जैसे आप दोगे यह सब खाएगा काट के आप पूरा का पूरा रख देंगे बिल्कुल नहीं खाएगा और आप दोस्तों रात को जब भूंगी दाल गला के पानी में रख दोगे तो सुबह आप उसे दोगे तो यह भी बड़ी शौक से खाता है दोस्तों मूंगी दाल दोगे उतना ही बड़िया है यह आपके चना आगे दोस्तों आपको चना भी इस्तमाल करने है डायट में दोस्तों बहुत सारी चीज़े खाता है यह जितना अच्छी डायट दोगे उतना अच्छा आपका बढ़ रहेगा उतनी अच्छी आपकी ब्रीडिंग आएगी और आप देख सकते हैं दोस्तों मेरे भी पेर काफी खुशूरत हैं काफी हेल्दी है और दोस्तों ब्रीडिंग टैम इसका आता है यानि कि अक्टूबर से लेके अपरेल मई तक इसके बाद आप ब्रीड ना लें क्योंकि हर किसी के यहां पर पंखा कूलर नहीं हैं दोस्तों क्य है थाटी टैमपरिशन इसके लिए ब्रीडिंग के लिए सही है इस से अगर उपर ठहती ते वटर अगर टैमपरिशन जाएगा तो दोस्तों यह मर भी सकता है और दोस्तो मुर्गया तो आपका पियर विगड़ जाएगा फिर फीमेल आपको आसानी से नहीं मिल सकती है दोस्तो तो दोस्तो यह हमारे जो बढ़ है हमें इनकी बहुत अच्छी तरह से कियर करनी पड़ती है टेंपरिचल भी मेंटेन करना पड़ता है इसको क्या देना है को हर चीज यह खाता है और इसे अदल बदल के यह चीज खिलाते रहिए और इस खुबस्वत बर्ड को बड़े प्यार से रखिए और अब भी मैंने एक दोस्त के पास देखे थे रोजला पैरट नहीं है पोकाडेल्स तो उसके आप भीया ना तो पंखाता ना कूलर था और बिना कूलर पंखे के ही वो रख रहे थे दोस्तों पता नहीं कैसे लोग हैं उनसे ग्रीड लेते हैं बच्चे सेल करते हैं उसके बाद उन्हें कोई सेप्टी या कोई भी साधन उनके लिए प्रवाइट नहीं कर पाते हैं दोस्तों कहीं न कहीं दोस्तों कभी भी अपने बर्ड को कोई भी बर्ड हो कभी बाजरा वगयरा ये ना दे गर्मी में गर्वी करता है बहुत ज्यादा ना ठंड में दे आपके जो बर्ड के बच्चे निकलेंगे वो अच्छे नहीं निकलेंगे मैं कभी बाजरा इस्तमाल नहीं करता हूं ना बजरी के लिए ना किसी के ल और आप भी उस चीज पर ध्यान रखिए अगर रोजिला पालने का शोग है आपको तो रोजिला प्यार से पालिए रोजिला बहुत ही खुबसरत बर्ड है और बहुत ही अच्छी ब्रीड करता है दोस्तों गोल्ड मैंटल रोविनो रोजिला आपका रैड फैरी हुआ और सार अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों इस चैनल पर एक्जॉक्टिक बढ़ पर दोस्तों ऐसे ही आपने जो पहले प्यार दिया है पिछली वीडियो पर ऐसे ही प्यार देते रहिएगा और ऐसे ही मेरे चैनल को बढ़ाने में आप लोगों झाल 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 लाद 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 ला यह कम टेमप्रेशर में ब्रीडिंग करते हैं तो दोस्तों गोलमेंडल बगेरा यह तो हर जगा ब्रीड कर लेते हैं और बहुत अच्छी तरह से ब्रीड करते हैं इंपोरेंट बर्ड वो ब्रीड नहीं कर पाता है रेड प्रीमेंजन हुआ आपका मिली भी दोस्तों बहुत अच्छी तरह से ब्रीड करते हैं